नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर सुजाता शर्मा। मैं एम्स न्यू दिल्ली में एक प्रोफेसर हूँ और आज हम इस विषय में बात करेंगे कि वैक्सीन क्या है, वो कैसे काम करता है और वो कोविड 19 जैसी गंभीर बीमारियों से आपको कैसे बचाता है। किसी भी बीमारी से लड़ने के लिए दो ही तरीके होते हैं, या तो आप उसकी रोकथाम कर लीजिए यानी कि प्रिवेंशन, या फिर अगर आपको वो बीमारी हो ही जाए तो आप इसका क्योर कर लीजिए या कि इलाज। तो आपको पता है कि जब बीमारी आपको होती है आप हॉस्पिटल जाते हैं, दवाएँ लेते हैं, पर कितना अच्छा हो अगर आपको बीमारी हो ही ना, यानी कि आप उस बीमारी को प्रिवेंट कर लें, उसकी रोकथाम कर लें। और वैक्सीन ही वो तरीका है जिससे आप किसी भी बीमारी को उसके होने से पहले ही रोक लें। वैक्सीन को समझने से पहले बहुत ज़रूरी है कि हम समझें कि इम्यूनिटी या फिर इम्यून सिस्टम क्या होता है। आप फ़र्ज़ कीजिए, कल्पना कीजिए कि आपकी बॉडी या आपका शरीर एक किला है और उस किले पे हमला करता है एक शत्रु। समझ लीजिए वो शत्रु है आपका वायरस, जिसे कहते हैं सार्स कॉव टू। तो जब ये शत्रु आपके किले पे, आपके बॉडी पे हमला करता है तो आपकी बॉडी में एक सिपाहियों का दल है, यानी कि कुछ सेल्स हैं जिसे इम्यून सिस्टम कहते हैं, जो उसी वक्त एक्टिव होते हैं जैसे ही वायरस अटैक करता है, या कोई भी बैक्टीरिया या फंगस या कोई भी बीमारी आपको अटैक करती है। तो ये है इम्यूनिटी। इम्यूनिटी एक आपका सिक्योरिटी शील्ड है, एक सुरक्षा चक्र है जो आपको हर बीमारियों से बचाता है। पहला स्टेप है रिकग्निशन, यानी कि शत्रु को पहचानना। तो सबसे पहले जो आपके इम्यून सेल्स हैं वो शत्रु को पहचानते हैं। और सेकंड स्टेप होता है सिग्नलिंग, यानी कि आपस में वो संकेत करते हैं सेल्स कि देखो ये शत्रु आया हुआ है, हमें कुछ करना पड़ेगा, हमें इसको मारना पड़ेगा। और फिर होती है जम के घमासान लड़ाई आपके इम्यून सिस्टम में और उस शत्रु में। अगर पहचान जल्दी हो जाती है उस शत्रु की, तब तो आ, समझ लीजिए कि जीत आपकी ही होगी, क्योंकि बहुत जल्दी पहचान होने से बहुत जल्दी से बहुत सारे आपके इम्यून सेल्स प्रोड्यूस होते हैं और वो उस शत्रु को ख़त्म कर देते हैं। और अगर पहचान में थोड़ी सी भी देरी होती है तो शत्रु यानी कि वायरस आपकी बॉडी पे भारी पड़ जाता है। कोई भी पदार्थ जो आपके इम्यून सिस्टम को एक्टिव करे या सक्रिय करे, उस पदार्थ को एंटीजन कहते हैं। और एंटीजन को देखकर जो आपकी बॉडी में कुछ प्रोटीन्स बनते हैं उनको एंटीबॉडीज़ देखते हैं। हर बीमारी के अपने ही विशेष एंटीबॉडीज़ होते हैं। ये नहीं होता कि सारी बीमारियों का एक ही एंटीबॉडी हो। जैसे कोविड नाइन्टीन की बात की जाए, वो एंटीबॉडीज़ तभी बनते हैं जबकि वो एंटीजन एंटीजन का मतलब इस केस में है जो वायरस, जैसे ही वो वायरस को देखता है उसके एंटीबॉडीज़ अलग से बनने लग जाते हैं। अब वैक्सीन इस पॉइंट पे काम आती है। जो वैक्सीन है वो उसी कीटाणु से बनता है जो कीटाणु आपको बीमार कर रहा है। पर आप घबराइए नहीं, ये कीटाणु बहुत कमज़ोर तरीके से आपकी बॉडी में डाला जाता है, उसको बहुत कमज़ोर बनाया जाता है, तो वो आपके शरीर में जाके वो बीमारी नहीं करेगा, पर आपकी बॉडी को, आपके इम्यून सिस्टम को वो अपनी शक्ल दिखाएगा ताकि आपका इम्यून सिस्टम उसकी शक्ल पहचाने, समझे कि अच्छा ये है वो शत्रु, और फिर उसको याद रखे ताकि जब वास्तविक तरीके से आगे जाके वो बीमारी आपको होने के चांसेस हैं, आपको वो कीटाणु फिर मिले, तो आपकी बॉडी को याद रहे कि ये है वो कीटाणु और इस तरह हमें मारना है। तो एक तरीके से वैक्सीन आपको देने का मतलब है कि आपकी बॉडी को ट्रेन किया जा रहा है। ये एक तरीके से एक ट्रेनिंग एक्सरसाइज है ताकि आपकी बॉडी में जो इम्यून सिस्टम है उसको अच्छी तरीके से पता हो कि क्या करना है जब असली में शत्रु मिले। तो वैक्सीन कई तरीके के होते हैं, live vaccines, inactivated vaccines, mRNA vaccines और भी कई तरीके के वैक्सीन्स होते हैं। लाइव वैक्सीन्स वही होते हैं जो मैंने आपको अभी बताया था कि होता तो वही कीटाणु है पर उतना कमज़ोर होता है कि वो आपको बीमार नहीं करता। और एमआरएनए वैक्सीन होता है जो आपकी बॉडी में जाके कुछ उसी कीटाणु का प्रोटीन बनाना शुरू करने का संकेत देता है। पर जो भी ये वैक्सीन्स होते हैं करते वो एक ही काम है। जैसे कि हमने शुरू में बात की थी कि वो बस आपकी बॉडी को ट्रेन करते हैं ताकि आपका जो इम्यून सिस्टम है वो पहचाने कि ये है वो वायरस जो आपको गंभीर तरीके से बीमार कर सकता है। तो चाहे आप को वैक्सीन लें या कोविशील्ड लें या कोई और भी लें, और उनकी जो भी उनके ऊपर लिखा हो कि ये लाइव है, इनएक्टिवेटेड है, बट आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि सारे वैक्सीन्स एक ही काम करते हैं, वो आपको बीमारियों से बचाते हैं। वैक्सीन के लिए दो खुराकें या फिर दो डोजेस बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि पहली डोज में जो जब वैक्सीन आपकी बॉडी के अंदर जाता है तो वो आपके इम्यून सिस्टम को बस पहचान कराता है वायरस की।
और दूसरी खुराक जो कि या तो चार हफ्ते बाद या फिर छः या आठ हफ्ते बाद आपको आपके जो भी डॉक्टर हैं वो बताएंगे, डिपेंडिंग ऑन आप कौन सी कौन सा वैक्सीन ले रहे हैं। तो दूसरी खुराक में आपकी इम्यून रिस्पॉन्स को और भी ज़्यादा बूस्ट मिलता है, और भी ज़्यादा शक्ति मिलती है, वो और भी ज़्यादा पावरफुल होती है। इसलिए दोनों डोजेज़ लगाना बहुत बहुत ज़रूरी है। और याद रखिए कि अगर आपने कोवैक्सीन की डोज फर्स्ट डोज ली है तो सेकेंड डोज भी कोवैक्सीन की ही लेनी है। सेम विद कोविशील्ड। किसी भी वैक्सीन को लगाने के बाद थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट्स, थोड़े बहुत दुष्प्रभाव होना बहुत बहुत नेचुरल, बहुत स्वाभाविक है। हो सकता है आपको सिर दर्द हो, थोड़ा सा बदन दर्द हो, थोड़ा सा फीवर हो एक दो दिन के लिए, पर आ, कोई बात नहीं, वो तो आप झेल जाएंगे। आपको पता है कि ये साइड इफ़ेक्ट्स एक दो दिन के हैं, पर ज़रा सोचिए कि आप गंभीर तरीके से बीमार नहीं पड़ेंगे अगर आपने वैक्सीन लगाई है। तो आप बहादुर हैं, आप कर सकते हैं, थोड़ा सा साइड इफ़ेक्ट्स झेल सकते हैं। तो इसी वक्त जाके अपनी फर्स्ट डोज लगाइए और फिर जब डॉक्टर कहते हैं चार या छः या आठ हफ्ते बाद, तब जाके अपनी सेकेंड डोज ज़रूर लगाइए। अब ये सब हमारे ऊपर है कि हम कैसे इस बीमारी से लड़ें और सबसे अच्छा तरीका है हम वैक्सीन ले लें और कोविड 19 से इस पूरे संसार को मुक्त करा दें। धन्यवाद।